नमस्कार गनेश जी के जर्म से जुड़ी अनेक अथाएं कही गई हैं। किन परस्थितियों में जन में और किन परस्थितियों में उन्हें गज का सिर्धारन करना पड़ा। एक अन्य कथा ये कहती है कि जैसे ही शनी देव की दृष्टी बालक गनेश पर पड़ी और गनेश जी का सिर्धर से अलग हो गया। इस घटना के बाद शिव और पारवती शोक करने लगे। उनकी ये हालत देखकर भगवान विश्णु ने हाथी के बच्चे का सिर्धर काट हमारा पॉटकास्ट स्ट्रीमिंग नाओ अन एपिक अन डाउनलोड और सुब्सक्राइब तो एपिक अन तोड़े